Learners, welcome to YouTube channel. आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज मैं आप सभी को daily use english sentences, रोज बोले जाने वाला अंग्रेजी वाक्य बताऊंगा, जो आपके english स्पोकन और daily life use में अंग्रेजी बोलने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट है, फर्स्ट सेंटेंस क्या है? क्या चल रहा है। क्या चल रहा है, इसका english क्या होगा? What is going on. What is going on, क्या चल रहा है। नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या बकवास चल रहा है। क्या बकवास चल रहा है, तो इसका english क्या होगा? What the hell is going on. What the hell is going on, क्या बकवास चल रहा है। नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या बकवास है। क्या बकवास है, तो इसका english क्या होगा? What the fuck. What the fuck, क्या बकवास है। नेक्स्ट सेंटेंस है, तब हमें अब चलना चाहिए। तब हमें अब चलना चाहिए, तो इसका english क्या होगा? Then we should leave now. Then we should leave now, तब हमें अब चलना चाहिए। नेक्स्ट सेंटेंस है, चलो उन लोगों को छोड़ दो। चलो उन लोगों को छोड़ दो, तो इसका english क्या होगा? Let them to leave. Let them to leave, चलो उन लोगों को छोड़ दो। नेक्स्ट सेंटेंस है, चलो उन लोगों को जाने दो। चलो उन लोगों को जाने दो, तो इसका english क्या होगा? Let them to go. Let them to go, चलो उन लोगों को जाने दो। नेक्स्ट सेंटेंस है, मैं वहाँ रहूँगा। मैं वहाँ रहूँगा, तो इसका english क्या होगा? I will be there. I will be there, मैं वहाँ रहूँगा। नेक्स्ट सेंटेंस है, है कि नहीं। है कि नहीं, तो इसका english क्या होगा? Is it. Is it, है कि नहीं। नेक्स्ट सेंटेंस है, वहाँ ठहरना। वहाँ ठहरना, तो उसका english क्या होगा? स्टे देयर। वहाँ ठहरना, स्टे देयर। नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या शर्म की बात है। क्या शर्म की बात है, तो इसका english क्या होगा? What a shame. What a shame, क्या शर्म की बात है।
नेक्स्ट सेंटेंस है, चलो आगे चलते हैं। चलो आगे चलते हैं। तो इसका english क्या होगा? Let's go ahead. Let's go ahead. चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है, मैं तुम पर कैसे भरोसा कर सकती हूँ? मैं तुम पर कैसे भरोसा कर सकती हूँ? तो इसका english कैसे क्या होगा? How can I believe on you. How can I believe on you. मैं तुम पर कैसे भरोसा कर सकती हूँ। नेक्स्ट सेंटेंस है, तुमने ऐसा किया है। तुमने ऐसा किया है। तो इसका english क्या होगा? You have done this. You have done this. तुमने ऐसा किया है। नेक्स्ट सेंटेंस है, तुमने मुझे गाली दी। तुमने मुझे गाली दी। तो इसका english क्या होगा? You abused me. You abused me. तुमने मुझे गाली दी। नेक्स्ट सेंटेंस है, किसी और के साथ जाओ। किसी और के साथ जाओ। तो इसका english क्या होगा? Go with someone else. Go with someone else. किसी और के साथ जाओ। Go with someone else. Next sentence है, आप क्या कहना चाहते हैं? आप क्या कहना चाहते हैं? इसका english क्या होगा? What do you want to say. What do you want to say. आप क्या कहना चाहते हैं? What do you want to say. Next sentence है, मैं कहना चाहती हूँ। मैं कहना चाहती हूँ। तो इसका english क्या होगा? I want to say. मैं कहना चाहती हूँ या चाहता हूँ, तो इसका english क्या होगा? I want to से। मैं कहना चाहती हूँ या मैं कहना चाहता हूँ। नेक्स्ट सेंटेंस है, हमें सोचना चाहिए। हमें सोचना चाहिए। तो इसका english क्या होगा? We should think. We should think. हमें सोचना चाहिए। We should think. Next sentence है, मैं कहना चाहूँगी या मैं कहना चाहूँगा। तो इसका english क्या होगा? I would like to say. I would like to say. मैं कहना चाहूँगी या मैं कहना चाहूँगा। नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या आप कहोगे? क्या आप कहोगे? तो इसका english क्या होगा? तो इसका english होगा would you say. Would you say. क्या आप कहोगे?
या क्या आप कहोगी, तो वुड you से। नेक्स्ट सेंटेंस है, मेरे कहने का मतलब यह है। मेरे कहने का मतलब यह है, तो इसका english क्या होगा? I mean to say. I mean to say. मेरे कहने का मतलब यह है, I mean to say. Next sentence है, अब मुझे कहना है। अब मुझे कहना है, तो इसका english क्या होगा? Now I have to say. Now I have to say. अब मुझे कहना है। नेक्स्ट सेंटेंस है, अब मैं क्या कहूँ। अब मैं क्या कहूँ, तो इसका english क्या होगा? Now what I say. Now what I say. अब मैं क्या कहूँ। नेक्स्ट सेंटेंस है, तो फिर क्या हो रहा है। तो फिर क्या हो रहा है, तो इसका english क्या होगा? Then what is going on. Then what is going on, तो फिर क्या हो रहा है। नेक्स्ट सेंटेंस है, और फिर मैंने एक रहस्यमय आदमी को देखा। और फिर मैंने एक रहस्यमय आदमी को देखा, इसका english क्या होगा? And then I saw a mysterious man. And then I saw a mysterious man. और फिर मैंने एक रहस्यमय आदमी को देखा। दोस्तों, आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, आप कमेंट करके इसका आंसर बताएं। मुझे गुस्सा मत दिलाओ, इसका ट्रांसलेशन क्या होगा english में, ये आप कमेंट करके बताएं। मुझे गुस्सा मत दिलाओ का ट्रांसलेशन। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और कमेंट करना ना भूलें। Thank you for watching. Video देखने के लिए धन्यवाद।